स्वागत है धनु राशि वालों मेरे चैनल में। 2021 की ढेरों शुभकामनाएँ। पिछला साल आपके राशि वालों के लिए बहुत ख़राब गया। इसका मुख्य कारण केतु का आपके राशि के ऊपर से यात्रा करना एवं आपके सप्तम भाव में राहु की यात्रा चलना। 23 सितंबर 2020 से केतु ने राशि परिवर्तन कर लिया है और अब नया साल में आपके लिए बहुत शुभ, बहुत मांगलिक फल लेकर आने वाला है। यहाँ मैं गोचरीय प्रभाव बता रहा हूँ, आपके पर्सनल जन्म कुंडली का नहीं। पर्सनल जन्म कुंडली के लिए आपको डिटेल मेरे से बात करनी है तो आपको अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा। धनु राशि वालों, ये वर्ष आपके लिए मध्यम रहेगा। यद्यपि आप वर्ष पर्यंत साढ़े सती के प्रभाव में रहेंगे, परंतु गुरु के शुभ प्रभाव के चलते स्थितियाँ कुछ हद तक नियंत्रण में ही रहेगी। शनि का गोचर वर्ष पर्यंत आपकी राशि से द्वितीय भाव सेकंड हाउस में रहेगा, जो कि उतरती साढ़े है। गुरु का गोचर द्वितीय एवं तृतीय भाव में रहेगा। द्वितीय भाव में गुरु का गोचर शुभ फल देगा, वहीं तृतीय भाव में अशुभ फल प्रद है। मैं नहीं कह रहा, ज्योतिषीय ग्रंथ भृगु संहिता, चिंतामणि चमत्कार, जातक परिजात ऐसा कहते हैं। राहु केतु का गोचर क्रमशः षष्ठ एवं द्वादश भाव में रहेगा, जो कि बहुत शुभ फल प्रद रहेगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से ये वर्ष आपके लिए मध्यम फल देने वाला है। खान पान एवं दिनचर्या का ध्यान देने की आवश्यकता है। यदि आप दीर्घकालिक रोगों से ग्रस्त हैं तो इन दिनों नियमित चेकअप करवाते रहिएगा और डॉक्टर से परामर्श लेते रहिएगा। आर्थिक दृष्टि से ये वर्ष आपके लिए विगत वर्ष की तुलना में बहुत शुभ, राहतकारी रहेगा। आय के संबंध में राहत मिलेगी, खर्चों पर नियंत्रण होगा, आर्थिक स्थिति अच्छी होगी, सुधरेगी। इस वर्ष कई जोखिमपूर्ण निवेश में पैसा लगाने से बचिएगा। नौकरी पेशा वर्ग के लिए वर्ष ये मध्यम फल देने वाला रहेगा। इस वर्ष आपके ऑफिस में मनोनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। कई बार झगड़े की परिस्थितियाँ आएगी। उच्च अधिकारियों से, सहकर्मियों से शांति बनाकर रखिएगा, प्रमोशन के चांसेस बन सकते हैं। कोई महत्वपूर्ण पद आपको मिल सकता है। व्यापारी वर्ग के लिए वर्ष मध्यम फल रहेगा। व्यवसाय विगत वर्ष की तुलना में ज़्यादा बेहतरीन रहेगी। आपके अपेक्षा अनुरूप बिक्री बढ़ेगी, लाभ मिलेगा, पैसे का आगमन होगा, ऋण लेना पड़ सकता है, उसे बचिएगा। जोखिम निवेश मत करिएगा। मोटे तौर पर आर्थिक स्थिति सुधरने वाली है। धन्यवाद। चैनल शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। जल्दी मिलता हूँ नए वार्ता के साथ। धन्यवाद।